Alpha Education.
Assalamoalaikum Students, welcome खुशामदीद on my YouTube channel Alpha Education. उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम Semantics में एक नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका टाइटल है cooperative principle. और cooperative principle के साथ ही जो कंसेप्ट जुड़ा हुआ है वो है Grice Maxims का। Grice Maxims में क्या है? The maxim of quality, the maxim of quantity, the maxim of relevance, the maxim of manner. Cooperative principle क्या है, Grice कौन था, मैक्सिम या Grice के मैक्सिम्स क्या है, maxim of quality, quantity, relevance और मैनर, ये सारी चीज़ें क्या है, आज हम इस पूरे टॉपिक को डिस्कस करेंगे one by one. Maxim of quality, quantity, relevance और मैनर, इन सभी चीज़ों को देखेंगे। ये आज का लेक्चर नंबर 20 होने जा रहा है और ये लेक्चर डिलीवर हो रहा है थ्रू Alpha Education. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड चलिए टाइम वेस्ट के बगैर आज का अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि cooperative principle किसे कहते हैं। स्टूडेंट, वैसे नाम से ही जाहिर है cooperative principle यानी जिसमें कोई इंसान कोऑपरेट करता है, लेकिन हम इसकी प्रॉपर डेफिनेशन देखते हैं कि H Paul Grice introduced the cooperative principle in 1975 article Logic and Conversation. Student, H Paul Grice, इन्होंने 1975 में एक आर्टिकल लिखा जिसका नाम था लॉजिक एंड कॉन्वर्सेशन, और लॉजिक एंड कॉन्वर्सेशन में उन्होंने cooperative principle को इंट्रोड्यूस करवाया। अब cooperative principle क्या कहता है, वो इस एजम्पशन पे बेस है। The principle is based on the assumption. वो एजम्पशन क्या है? Participant in a conversation cooperate with each other and usually attempt to be truthful, informative, relevant and clear in order to facilitate successful communication. अब स्टूडेंट, इसके कंसेप्ट को आप बड़े ही ध्यान से समझिए। ये प्रिंसिपल इस एजम्पशन पे बेस करती है कि किसी भी कॉन्वर्सेशन में जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं, कॉन्वर्सेशन का मतलब क्या, जब बातचीत होती है और बातचीत दो या दो से ज़्यादा बंदों के बीच में होती है, लेकिन हम बेसिकली समझने के लिए एक स्पीकर और एक लिसनर को लेते हैं। तो एक कॉन्वर्सेशन में जो पार्टिसिपेंट होते हैं वो एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करते हैं। मतलब एक कॉन्वर्सेशन में जो हमारे पार्टिसिपेंट्स होते हैं they cooperate with each other and usually, और आमतौर पर क्या करते हैं, वो कोशिश करते हैं कि वो ट्रूथफुल हो, एक दूसरे से सच बोले, इन्फॉर्मेटिव हो, एक दूसरे को इन्फॉर्मेशन पहुंचाए, रेलेवेंट हो, यानी जिस बारे में उनकी कॉन्वर्सेशन हो रही है वो उसी टॉपिक पे बात करे, एंड क्लियर, और जो बात करे वो क्लियर अंदाज में करे, in order to facilitate successful communication.
एक सक्सेसफुल कम्युनिकेशन बनाने के लिए एक कॉन्वर्सेशन के जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो कोशिश करते हैं कि वो सच बोलें, इंफॉर्मेटिव हो, रेलेवेंट हो और क्लियर हो। इस एजम्पशन पे बेस करती है cooperative principle. चलिए अब इसकी प्रॉपर डेफिनेशन देखते हैं कि cooperative principle की प्रॉपर डेफिनेशन क्या है। Cooperative principle describe how people achieve effective conversational communication in common social situation. Cooperative principle क्या कहती है? ये डिस्क्राइब करती है, बयान करती है किस चीज़ को कि लोग कैसे एक इफ़ेक्टिव कन्वर्सेशनल कम्युनिकेशन अचीव करते हैं। यानी दो बंदे एक कॉमन सोशल सिचुएशन में, यानी एक सोसाइटी में दो इंसान किस तरह एक इफ़ेक्टिव कन्वर्सेशनल कम्युनिकेशन अचीव करते हैं, इस चीज़ को डिस्क्राइब करती है cooperative principle. यानी ये वो प्रिंसिपल है जो कि इस प्रोसेस को डिस्क्राइब करती है जिसके थ्रू हम एक इफ़ेक्टिव कन्वर्सेशनल कम्युनिकेशन अचीव करते हैं। और इसका मतलब क्या हुआ? That is how listeners and speaker act cooperatively and mutually accept one another to be understood in a particular way. इसका मतलब क्या हुआ इस डेफिनेशन का कि एक स्पीकर और एक लिसनर किस तरह से एक्ट करते हैं एक कॉन्वर्सेशन में और एक दूसरे को एक्सेप्ट करते हैं। क्यों एक्सेप्ट करते हैं? ताकि वो एक दूसरे को समझें। एक स्पीकर अपने लिसनर को भी एक्सेप्ट करता है और एक लिसनर अपने स्पीकर को भी एक्सेप्ट करता है। क्यों? क्योंकि वो चाहते हैं कि उनकी कम्युनिकेशन इफेक्टिव हो और सक्सेसफुल हो। इन सिंपल टर्म्स, अगर हम सादा अल्फाज में देखें, cooperative principle बयान करती है, डिस्क्राइब करती है, वाज़े करती है how people achieve effective communication in everyday situation. Student, बहुत ही सिंपल सी बात है कि cooperative principle इस चीज़ को एक्सप्लेन करती है कि लोग एक एवरीडे सिचुएशन में किस तरह से इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन अचीव करते हैं। इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन का मतलब कि दो बंदे कम्युनिकेट कर रहे हैं लेकिन वो इफ़ेक्टिवली कम्युनिकेट कर रहे हैं, मतलब उनकी कम्युनिकेशन जो है वो इफ़ेक्टिव है, उनसे उनको कोई फ़ायदा हो रहा है, वो सक्सेसफुल हो रहे हैं इस कम्युनिकेशन में। And aims to explain how and why conversation tend to succeed rather than fail. और इस चीज़ को भी एक्सप्लेन करती है कि कैसे और क्यों एक कन्वर्सेशन सक्सेसफुल हो जाती है फेल होने की बजाय। तो स्टूडेंट, ये था कंसेप्ट cooperative principle का। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। चलिए अब हम फर्दर देखते हैं कि cooperative principle में जो हमने ग्राइस के मैक्सिम्स की बात की वो क्या है। तो इसको नाम देते हैं कन्वर्सेशनल मैक्सिम्स या फिर ग्राइशियन मैक्सिम्स का। ग्राइशियन मैक्सिम्स क्यों कहते हैं? क्योंकि ये कंसेप्ट ग्राइस ने दिया था। कन्वर्सेशनल मैक्सिम्स इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि ये कन्वर्सेशन के लिहाज से है। मैक्सिम किसे कहते हैं? स्टूडेंट, मैक्सिम कहते हैं उसूल को, कायदे को, एक रूल को, एक प्रिंसिपल को।
इसको कहते हैं मैक्सिम, यानी ये कॉन्वर्सेशन के, बातचीत के कुछ उसूल है, कुछ कायदे हैं, जिसमें Grice expanded on his cooperative principle with his four conversational maxims. यानी ग्राइस ने जो cooperative principle दिया, इस cooperative principle को मज़ीद अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए उन्होंने चार कॉन्वर्सेशनल मैक्सिम्स दिए, चार तरह के उसूल दिए कॉन्वर्सेशन के। He based the maxims on the idea that in order to facilitate successful communication, it is necessary. यानी उन्होंने किस बेसिस पे ये मैक्सिम दिए? उन्होंने कहा कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी कम्युनिकेशन सक्सेसफुल हो तो आपके लिए ज़रूरी है क्या? To say enough to get your point across, to be truthful, to be relevant and be as clear as possible. वही बात जो मैंने cooperative principle में आपको समझाई कि अगर आप एक सक्सेसफुल कम्युनिकेशन चाहते हैं तो आपको उतनी ही बात करनी चाहिए कि जिस बात के ज़रिए आप अपने पॉइंट तक पहुंच सकें। आपको ट्रूथफुल होना पड़ेगा, आपको रेलेवेंट होना पड़ेगा और आप जितना क्लियर हो सकते हैं आपको उतना क्लियर अपने कॉन्वर्सेशन में होना पड़ेगा अगर तो आप एक सक्सेसफुल कम्युनिकेशन चाहते हैं। इस एजम्पशन की बेस पे ग्राइस ने चार कॉन्वर्सेशनल मैक्सिम्स दिए। वो कौन से हैं? The four conversational maxims are the maxim of quality, the maxim of quantity, the maxim of relevance, the maxim of manner. यानी Grice believed that anyone wishing to engage in a meaningful communication must follow these four maxims and assume that other will also be following them. अच्छा, ग्राइस ने क्या कहा कि अगर कोई भी इंसान, एनीवन, कोई भी ये ख्वाहिश करता है, ये कोशिश करता है कि वो एक मीनिंगफुल कम्युनिकेशन में आए। मीनिंगफुल कम्युनिकेशन का मतलब है एक ऐसी कम्युनिकेशन जो कि किसी मकसद के लिए हो, जो कि मीनिंगफुल हो, जो कि बग़ैर किसी मकसद के ना हो, यानी उसकी कोई मीनिंग हो। अगर कोई भी एक ऐसी कम्युनिकेशन चाहता है तो उसके लिए ज़रूरी है, मस्ट है कि वो इन चार मैक्सिम्स को फॉलो करे और ये एज्यूम करे कि जो बंदा उससे बात कर रहे है वो भी इन मैक्सिम्स को फॉलो कर रहे हैं। अब ये मैक्सिम क्या है, चलिए इन मैक्सिम्स को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहला है the maxim of quality. Maxim of quality क्या कहती है? You should only say the things you believe to be true. यानी आपको सिर्फ वही बात कहनी चाहिए जो कि आप समझते हैं कि सच है। आपको झूठ बात नहीं कहनी चाहिए अपनी कॉन्वर्सेशन में, अगर तो आप चाहते हैं कि आपकी कॉन्वर्सेशन सक्सेसफुल हो। उसके बाद you shouldn't say the things you can't back up with evidence. आपको अपनी कॉन्वर्सेशन में कभी भी वो बात नहीं करनी चाहिए जो कि आप एक एविडेंस के साथ प्रूफ ना कर सकें। ये है मैक्सिम ऑफ क्वालिटी। इसकी एग्जांपल देखते हैं। The capital of Pakistan is Islamabad. एक स्पीकर ने यह बात कही कि the capital of Pakistan is Islamabad. Here the speaker believes that They are telling the truth to the best of their knowledge. अब यहाँ पे एक स्पीकर अगर ये बात कर रहा है तो वो क्या कह रहा है, वो इस बात पे यकीन रखता है कि मैं सच कह रहा हूँ, और जो लिसनर है वो भी ये बात एज्यूम कर देता है कि हाँ जो मेरे स्पीकर है अगर तो वो ये बात कर रहा है तो वो सच कह रहा होगा, वो मैक्सिमम ऑफ क्वालिटी को फॉलो कर रहे हैं। तो मैक्सिमम ऑफ क्वालिटी क्या है कि आपको सिर्फ सच बोलना है, ऐसी बात नहीं करनी जिसको आप एविडेंस के साथ प्रूफ ना कर सकें। उसके बाद है the maxim of quantity. Maxim of quantity क्या कहती है? You should make your contribution to the conversation as informative as necessary. यानी आपको एक कॉन्वर्सेशन में अपनी कंट्रीब्यूशन करनी चाहिए, लेकिन कितनी कंट्रीब्यूशन कि जितनी ज़रूरी हो, मतलब जितनी इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको उतनी ही इन्फॉर्मेशन देनी है, ना कम ना ज़्यादा। You should not make your contribution more effective, more informative than necessary. यानी ज़रूरत से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपने कहीं भी नहीं देनी। इसकी एक एग्जांपल देखें। Do you know if Katie got on okay with her exams? Speaker A ने एक क्वेश्चन किया। अब स्पीकर बी अगर कहे यस I do, या फिर अगर वो कहे yes I do, she did really well and got an A, यानी उन्होंने ए ग्रेड लिया। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे कुछ लोग यानी कुछ स्टूडेंट्स को ये मसला रहता है कि मैक्सिमम ऑफ क्वांटिटी में हमें सिर्फ यही बात समझाई जाती है कि आपने कम इन्फॉर्मेशन देनी है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं बोलना। इसका हरगिज़ भी ये मतलब नहीं है। मैक्सिमम ऑफ क्वांटिटी का ये मतलब है कि जितनी इन्फॉर्मेशन चाहिए आप उतनी इन्फॉर्मेशन दें। एक कम्युनिकेशन को सक्सेसफुल बनाने के लिए, मतलब दूसरे को इन्फॉर्मेशन पहुंचाने के लिए आपको उतनी इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी जितनी की ज़रूरत है। अगर जैसे यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन पूछा कि do you know if Katie got on okay with her exams, और अगर बंदा आगे से कहे यस I do, तो ये वाला आंसर अप्रोप्रिएट नहीं है। ये वाला आंसर अप्रोप्रिएट है yes I do, she did really well and got an A grade. तो ये जो नीचे वाला ऑप्शन है, नीचे वाला जो आंसर है, ये ज़्यादा इफेक्टिव है और ये मैक्सिमम ऑफ क्वांटिटी को फॉलो कर रहे हैं। तो स्टूडेंट ये थे मैक्सिमम ऑफ क्वालिटी और मैक्सिमम ऑफ क्वांटिटी। नेक्स्ट देखते हैं maxim of relevance. Maxim of relevance क्या कहती है? You should only say the things that are relevant to the conversation. बहुत ही सिंपल सी बात कि आपको सिर्फ वही बातें कहनी चाहिए जो कि आपके कॉन्वर्सेशन के रेलेवेंट है, जो कि रिलेटेड है। यहाँ वहाँ की बात आपने कॉन्वर्सेशन में नहीं करनी। This maxim helps keeps conversation on track and prevents random conversation that lack continuity. अब इस मैक्सिम से हमें क्या फ़ायदा होता है कि ये हमें एक ट्रैक पे रखती हैं, यानी अगर हमारा एक टॉपिक चल रहा है तो ये हमें उसी टॉपिक के ट्रैक पे रखती हैं और हमें रैंडम कन्वर्सेशन से बचाती हैं। यानी अगर एक इंसान एक टॉपिक पे बात कर रहे हैं और वो बीच में इररेलेवेंट चीज़ें स्टार्ट कर दे तो हमारे कन्वर्सेशन में कंटिन्यूटी नहीं रहती और इस तरह हम बात से इधर उधर चले जाते हैं और कम्युनिकेशन सक्सेसफुल नहीं हो पाती। तो अगर तो हमें सक्सेसफुल कम्युनिकेशन करनी है तो हमें अपने टॉपिक के रेलेवेंट रहना होगा, अपने कॉन्वर्सेशन में रेलेवेंट चीज़ों पे बात करनी होगी। एग्जाम्पल देखते हैं। Do you think Ahmed is having new business in Islamabad? Speaker A ने एक क्वेश्चन किया कि Do you think Ahmed is having new business in Islamabad? Speaker B answer करता है, well he goes to Islamabad most weekends. अब यहाँ पे स्टूडेंट ये जो अहमद विज़िट करता है ज़्यादातर इस्लामाबाद को हर एक वीकेंड पे, मोस्ट वीकेंड्स पे, और अहमद के एक नया बिज़नेस, इन दोनों के बीच में एक रेलेवेंस है। यानी यहाँ पे स्पीकर भी वैसे ही कोई बात नहीं कर रहा कि अच्छा अहमद जो है वो ज़्यादातर वीकेंड्स पे इस्लामाबाद जाते रहते हैं, बल्कि इसका एक रेलेवेंस है इसके साथ कि अगर तो उसका बिज़नेस है इस्लामाबाद में, मतलब स्पीकर ए ने ये क्वेश्चन किया कि do you think Ahmed is having new business in Islamabad, तो स्पीकर भी इसी के रेलेवेंट एक आंसर दे रहा है कि हाँ, मतलब well he goes to Islamabad most weekend, कि अच्छा वो वैसे ज़्यादातर इस्लामाबाद वीकेंड्स पे जाता रहता है, तो मतलब ये उसके रेलेवेंट है कि अगर उसका बिज़नेस है तो शायद वो विज़िट करता हो और उसका बिज़नेस वहाँ पे हो, एक न्यू बिज़नेस इस्लामाबाद में। तो ये है मैक्सिम ऑफ रेलेवेंस कि आपको अपने कॉन्वर्सेशन में रेलेवेंट टॉपिक पे बात करनी होगी। The maxim of manner, maxim of manner क्या है? You should avoid obscurity और एम्बिग्विटी, यानी आपको अपनी कॉन्वर्सेशन में एम्बिगुअस चीज़ें नहीं कहनी, अनक्लियर, वैग और ब्लर चीज़ों के बारे में आपने बात नहीं करनी जिसकी आपके लिसनर को समझ ही ना आए। आपने क्लियर होके आसान अल्फाज में बात करनी है। You should be brief and orderly, आपको ब्रीफ होना पड़ेगा, मतलब बहुत ही ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, बहुत ही ज़्यादा ओवर इन्फॉर्मेशन नहीं देनी और ऑर्डरली होना है, एक ऑर्डर के मुताबिक आपने बात करनी है। You should try and be as clear as possible. आपको जैसे मैंने अभी बताया कि जितनी हद तक पॉसिबल हो आप क्लियर बात कर सकते हो, उतनी आप क्लियर बात करें। This maxim mainly refer to the choice of words you use. अब इस मैक्सिम किस चीज़ की तरफ रेफ़र करती हैं कि हम अपनी कॉन्वर्सेशन में कैसे वर्ड्स यूज़ करते हैं, यह मैक्सिम इसकी तरफ रेफ़र करती है। I am writing an essay on metonymy. अगर मैं एक बात कहूँ किसी भी लिसनर से जिसको लैंग्वेज का नहीं पता और मैं कहूँ I am writing an essay on metonymy और यहीं पे मैं अपना सेंटेंस ख़त्म कर दूँ, तो मेरे लिसनर को अगर ये पता ना हो कि मेटोनमी क्या है तो फिर इसका मतलब हमारी कम्युनिकेशन सक्सेसफुल नहीं होगी। तो ये sentence I am writing an essay on metonymy, it's a type of figure of speech, ये मैक्सिम ऑफ मैनर को फॉलो कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये क्लियर करके एक चीज़ बता रहे हैं। Here the speaker knows that it is possible that the listener does not know the term metonymy and decide to give a quick explanation. अब स्टूडेंट, अब यहाँ पे आप कहेंगे कि सर आपने तो कहा कि हमें ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं देनी, लेकिन बात वही कि जितनी एक्सप्लेनेशन, जितनी इन्फॉर्मेशन ज़रूरी हो वो आपको देनी है अपनी कॉन्वर्सेशन में। अब जैसे यहाँ पे एक स्पीकर ने सोचा कि ये पॉसिबल है कि जो मेरा लिसनर है उसको मेटोनमी का पता ना हो कि मेटोनमी है क्या, तो इस वजह से उन्होंने क्विक सी एक शॉर्ट सी इन्फॉर्मेशन दे दी कि it's a type of figure of speech, कि मैं मेटोनमी पे एक ऐसे लिख रहा हूँ और मेटोनमी क्या है, ये एक टाइप है फिगर ऑफ स्पीच की। तो स्टूडेंट ये था मैक्सिम ऑफ मैनर और मैक्सिम ऑफ रेलेवेंस, और ये था आज का लेक्चर। अगर आपको आज के लेक्चर की समझ आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, मुझे सपोर्ट करिए जितना आप कर सकते हैं। आप आपकी सपोर्ट से मुझे बहुत हौसला मिलता है। इस लेक्चर को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में मैं फ्लाउटिंग और वायलेशन ऑफ grice Maxims पे बात करूंगा। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में एक नए कंसेप्ट के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।